हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 11 दिसंबर 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले छत्तीसगढ़ के नए सीएम के नेम की अनाउंसमेंट बेसिकली की गई है। हमने पढ़ा था कि पांच राज्यों के अंदर इलेक्शन होते हैं, जिनमें से तीन में जो है वो बीजेपी, एक में कांग्रेस और एक में मिजोरम के अंदर जेडपीएम जो है पॉलिटिकल पार्टी ने विक्ट्री हासिल करी थी। दो के अंदर अनाउंसमेंट हो चुका था। थर्ड जो स्टेट होगा छत्तीसगढ़, जहां पर सीएम अनाउंसमेंट हुआ है। ये सीएम का नाम बेसिकली बताया गया यहाँ पर विष्णु देव साय। आ, इन इनकी हिस्टोरिकल जर्नी रही। दो बहुत विशेष बात है। पहला, ये पहले ट्राइबल सीएम होंगे छत्तीसगढ़ के। सेकंड, अगर हम बात करें इनकी जो सक्सेस स्टोरी की अगर हम बात करते हैं कि एक सरपंच से लेकर सीएम तक का इनकी जो जर्नी है वो अपने आप में आ, बड़ी इंटरेस्टिंग रही है। इसके अलावा इस सरकार में या छत्तीसगढ़ की सरकार के अंदर दो डिप्टी सीएम भी होंगे। और ये बेसिकली कुन कुनकुरी कोई सीट है, असेंबली सीट जो सरगुजा से आती, जिसमें 14 की 14 सीट जो है वो बीजेपी ने जीती थी, उस वो अनाउंसमेंट किया गया है। इसके अलावा आ, मैंने जैसे पहले भी बताया था कि जो डिप्टी सीएम पोस्ट होती है ये एग्जैक्टली कोई कॉन्स्टिट्यूशनली डिफाइंड पोस्ट नहीं है कि भारत के संविधान में कहीं पर भी डिफाइन कर दी गई हो। लेकिन अगर हम बात करें, ये बनाया जाता है एक तो थोड़ा सा कास्ट के बीच में बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए, कुछ पॉलिटिकल रीजंस की वजह से, कई बार पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर जो है अगर कई सारे फेसेस हो तो उन सबको बैलेंस करने के लिए बनाया जाता है, राइट। इसमें किस पार्टी ने किसको समर्थन दिया वो सारी चीज़ें अवॉइड करिए। सेकेंड टॉपिक पर बात करते हैं। यहाँ पर अगेन अभी हम बात कर रहे हैं दुबई के अंदर जो कोप 28 हो रही है। कोप 28 क्या है? बेसिकली क्लाइमेट चेंज को लेकर जो हर साल मीटिंग होती है उसी का 28 नंबर ये है। उन्नीस सौ पचानवे से शुरू हुआ और अब लगभग लगभग ये मीटिंग एंडिंग की तरफ जा रही है। 12 दिसंबर यानी कल इसकी एंड डेट होगी। और 2030 तक हम लोगों को क्या करना है, पहला तो ये बताया गया कि दुबई के अंदर जो समिट हो रही है इसमें एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जा रहा है कि 2030 तक की आपको प्रोग्रेस बतानी है कि क्या चीज़ें आप अडेप्ट कर रहे हैं। अडेप्ट क्या होती है, जैसे आ, हम लोग क्लाइमेट चेंज के प्रति कितने अवेयर हैं और उसको क्लाइमेट एक तरीके से क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को रिड्यूस करने के लिए जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होता है उनको रिड्यूस करने के लिए क्या चीज़ें अडेप्ट कर रहे हैं, ये एक तरीके से एक सीरियस क्वेश्चन है।
इसमें तीन चार बातें बोलेगी। पहली बात तो 2025 तक सभी कंट्री को एक डिटेल्ड प्लान आपको बताना पड़ेगा कि भाई आपने क्लाइमेट चेंज को आ, कहीं ना कहीं उसके इम्पैक्ट को कम करने के लिए आ, क्या आपके करंट और फ्यूचर प्लान है, किस तरह की टेक्नोलॉजीज़ को आप अडॉप्ट कर रहे हैं। 2030 तक आपको आ, इनको इम्प्लीमेंट करना है, प्रोग्रेस करना है। ये सारी चीज़ें जो है वो इस एग्रीमेंट में देखने को मिल सकती है। इस तरह की एक पॉसिबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। यानी इस बार मिटिगेशन पर बहुत ज़्यादा फोकस हो रहा है। मिटिगेशन क्या है कि क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को मिटिगेट कैसे करेंगे, आप ग्रीन हाउस गैसेज के एमिशन को रिड्यूस करके ये सारी चीज़ें हासिल कर सकते हैं। डेफिनेट सी बात है, जब आप ग्रीन हाउस गैसेज के एमिशन को कम करने के बारे में बात कर रहे हैं तो अभी अगर हम बात करते हैं दुनिया भर का जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो प्री इंडस्ट्रियल लेवल से 1.1 डिग्री सेल्सियस ऑलरेडी बढ़ चुका है। तो क्लाइमेट रिलेटेड डिजास्टर्स ना हो, आ, इसके लिए ज़रूरी है कि प्रॉपर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशंस के थ्रू हम लोग अडेप्टेशन को फॉलो करें। इकोलॉजिकल, सोशल और इकोनॉमिक सिस्टम के थ्रू कंट्रीज़ को एक रिस्पॉन्सिबल कंट्री की तरह बनाएं ताकि क्लाइमेट इफेक्ट को एंटिसिपेट किया जा सके और अर्ली वार्निंग सिस्टम के थ्रू हम लोग इन चीज़ों को इंश्योर करें। जैसे अगर हम बात करते हैं कोई कंट्री जो बिल्ड करती है कि कैसे फ्लड DEFENCE को के प्रति या अर्ली वार्निंग सिस्टम को लेकर, चाहे वो साइक्लोन हो या कैसे ड्राउट रेजिडेंट क्रॉप की तरफ आगे बढ़ती है, और इन सब में government policies as per the United Nation climate division, इन सब को एनालिसिस किया जाएगा और उनको वो शेयर करना है कि भाई आपने क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को रिड्यूस करना, ग्रीन हाउस गैसेज को आ, के एमिशन को रिड्यूस करने के लिए क्या प्रोग्रेस करी है, क्या प्लान और कैसे आप इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, इस तरह के एजेंडा जो है इसमें होने वाले हैं। ठीक है, आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन है, जब हम कंटिन्यू डिबेट करें ग्रीन हाउस गैसेज के एमिशन को लेकर, ये ग्रीन हाउस गैस एमिशन जो है इसमें कौन कौन सी ग्रीन हाउस गैसेज को हम लोग इंक्लूड करते हैं उसके बारे में आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद आ, एक आईसीबीएम के बारे में डिस्कस हो रहा है बेसिकली, वैसे तो ये स्टोरी टाइप में कवर किया गया है। जब भी ये वर्ड यूज़ होता है आईसीबीएम, इसका मतलब होता है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। मैंने पहले भी डिस्कस किया है कि मिसाइल सिस्टम में दो तरह की मिसाइल सिस्टम होती है, एक बैलिस्टिक मिसाइल और दूसरी जो मिसाइल होती है वो होती है क्रूज मिसाइल। इन दोनों के बीच में डिफरेंस पहले ही बताया गया। आने वाले टाइम में फिर से हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं जस्ट ब्रीफ में आपको बता दूँ, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को अगर आप ब्रेक करेंगे इस वर्ड्स को तो इसका सीधे मायने होते हैं कि एक मिसाइल की रेंज एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर अटैक कर सकती है। जैसे एशिया से अफ्रीका में अगर हम बात करें, आ, अब आपके मन में सवाल ये होगा कि भाई एशिया से अफ्रीका में क्या, कि भाई आ, ये सऊदी अरेबिया से इजिप्ट में चली जाए, इतनी रेंज नहीं। एक जनरली मेंशन किया जाता है कि अगर 5000 किलोमीटर के आसपास की रेंज एक मिसाइल की है तो वो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल में काउंट की जाती है। और भारत में अग्नि फाइव जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। जनरली हम बात करते हैं कि वो पाँच से पाँच हज़ार पाँच सौ के आसपास उसकी रेंज है, बट चाइना ने आ, ये क्लेम किया कि इसकी रेंज साढ़े सात हज़ार किलोमीटर तक हो सकती है। कभी फ्री हो या आपके पास समय हो तो अग्नि फाइव एंड चाइना लिखकर गूगल पर सर्च करना, आपको पता चलेगा कि ये मिसाइल कितनी ख़तरनाक और चाइना इससे आ, क्यों डरता है वो आपको पता चलेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम ओरिएंटेड इन्फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में आ, एक टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कस किया गया है। महाराष्ट्र के जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर है, फॉरेस्ट मिनिस्टर, बेसिकली इन्होंने कहा कि ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व के आसपास जो चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है महाराष्ट्र में, यहाँ पर एयरपोर्ट बनाया जाए ताकि एक तरीके से हम लोग टूरिज्म और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को प्रमोट कर सके। ये एरिया में नक्सलिज्म को काउंटर करने का एक तरीका उन्होंने बताया और बताया कि हमने अराउंड 500 एकड़ जो है वो लैंड जो उसको कहीं ना कहीं आइडेंटिफाई किया और अगर गवर्नमेंट इसको अप्रूव करती है तो हम उसके लिए जितनी भी ज़मीन होगी वो प्रोवाइड बेसिकली करवाएंगे, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर फोर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें कई सारी न्यूज़ कवर करेगी जो कि एग्ज़ाम ओरिएंटेड है और एग्ज़ाम से डायरेक्टली इनडायरेक्टली रिलेट करती है। सबसे पहले हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट साहब, उन्होंने कहा कि जो फ्री बीज है, फ्री बी क्या है कि हर चीज़ को मुफ्त में आप डिलीवर करिए। जैसे कई सारी पॉलिटिकल पार्टी प्रॉमिस करती है या एक तरीके से स्कीम अनाउंस कर देती है कि ये स्कीम फ्री होगी। For example electricity free, bus ride free, ये सारी चीज़ें फ्री होती है। अब आप जब फ्री करते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि सरकार का कोई घर का पैसा है या अपने जेब से वो खर्च कर रही है। पैसा जनरेट कहाँ से होता है? दो ही सोर्स होंगे, या तो आपने टैक्स इम्पोज किया है या फिर आपने लोन लिया है। दोनों कंडीशन में इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ेगा? जो टैक्स पेयर्स हैं। तो उनके मन में एक तरीके से नेगेटिव इंटरप्रिटेशन भी जाती है कि भाई हम तो टैक्स दे रहे हैं और यहाँ पर सरकार उसको मिसयूज़ कर रही है फ्री वीज़ के रूप में। तो वॉइस प्रेसिडेंट साहब ने कहा कि ये इकोनॉमी के लिए बिल्कुल सही नहीं है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी किसी भी स्टेट में किसी की भी सरकार हो, ये नहीं होना चाहिए। दूसरा, आ, बहुत सारी ग्लोबल एंटिटीज़ है जो इंडिया की इमेज को टर्निश करने के लिए कुछ इस तरह की रिपोर्ट्स देती है, वो अनफेयर है। करप्शन एक तरीके से ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट एक ग्रेटेस्ट थ्रेट है और इंडियन गवर्नेंस जो है वो फ्री ऑफ करप्शन, नेपोटिज्म होनी चाहिए, इस तरह का उन्होंने स्टेटमेंट बेसिकली दी। सेवेंटी फाइव ह्यूमन राइट डे था कल 10 दिसंबर को, और इस मौके पर नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के जो हेड होते हैं उनके साथ बातचीत करी गई। इसके अलावा उन्होंने बताया कि जितने भी फ्रीबीज पॉलिटिक्स है ये मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए सही नहीं है। हमें इंश्योर तो ये करना है कि फिस्कल ग्रांट को हम लोग स्ट्रॉन्ग करें, एम्पावर करें, और इसके अलावा अगेन यहाँ पर इंडेक्स ऑफ होप, ऑप्टिमिज्म और कॉन्फिडेंस पर हम लोग काम करें, ये इंश्योर करना। करप्शन फ्री होना चाहिए, नेपोटिज्म नहीं होना चाहिए, इस तरह की बातें उन्होंने बेसिकली बोली है। और आज के टाइम पे ह्यूमन राइट कैसे एक रोल प्ले कर सकता है, रोल मॉडल हो सकता है, कैसे ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी क्रिएट कर सकता है, और ये गेम चेंजर की तरह एक रेलेवेंट कमीशन की तरह आपको आगे बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है, उस तरह की उन्होंने एक्सपेक्टेशन करी है। आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है, सबसे पहले तो जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है ये बेसिकली क्या एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या जुडिशियल बॉडी है या किसी एक्ट के थ्रू बनाई गई कोई बॉडी है, किस तरह की आपको ये इंस्टीट्यूट नज़र आता है वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसी का सेकंड पार्ट है, जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है उसके जो हेड होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, वो बेसिकली होते कौन है, यानी वो कौन होने चाहिए, उनकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या होनी चाहिए या वो किस पोस्ट से रिलेटेड होने चाहिए, रिटायर्ड होने चाहिए, वही जो है वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरपर्सन बन सकते हैं, वो आपको नीचे कमेंट करना है सेकंड क्वेश्चन के रूप में। इसके बाद राइट हैंड साइड में ये बताया गया कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत कैसे डेवलप्ड नेशन बनेगा, इसको लेकर आई थिंक जनवरी 2024 के अंदर भारत सरकार एक विजन डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करेगी और उसके लिए इनपुट इनवाइट करे गए हैं वेरियस स्टेट के जो एक तरीके से स्टूडेंट्स होंगे, और आप भी अपना ओपिनियन दे सकते हैं। यूनिवर्सिटीज़ को इसके लिए बोला गया कि आप कलेक्ट करिए और जो बेस्ट इंफॉर्मेशन होगी उसको हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। इसके बाद आ, अगर हम थोड़ा सा इसी पेज को नीचे स्क्रॉल करते हैं तो सबसे पहले तो आपको देखने को मिलेगा कि श्रीलंकन नेवी ने 25 इंडियन फिशरमैन को अरेस्ट किया है, और ये अरेस्ट पहली बार नहीं है। श्रीलंका ने कहा कि ये इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन को कहीं ना कहीं आ, ब्रीच करके वो इनकी टेरिटरी में चले गए थे। और ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ है, इसी साल की अगर हम बात करें तो 220 फिशरमैन को जो है श्रीलंका ने अरेस्ट किया है। तो आपको श्रीलंका और भारत के ज्योग्राफिकल मैप को थोड़ा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। पहली बात, मैंने थोड़े दिन पहले ही बताया था कि जो 12 नॉटिकल माइल्स का एरिया होता है, जो एक तरीके से लैंड बाउंड्री से आगे का, वो काउंट होता है उसकी ओशियन टेरिटरी में, और उसके बाद 200 नॉटिकल माइल का जो एरिया होता है वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर आता है। ये दोनों को अगर आप ज्योग्राफिकली थोड़ा देखेंगे यहाँ पर तो भाई ये बहुत क्लोज है, इसलिए कई बार फिशरमैन को पास प्रॉपर आइडिया नहीं होता कि वो किस टेरिटरी के अंदर है, और यहाँ पर वो चले जाते हैं कई बार श्रीलंकन टेरिटरी के अंदर और श्रीलंका उनको अरेस्ट करता है। भारत और श्रीलंका के बीच में कई सारे इश्यूज हैं, जिनमें से एक फिशरमैन के अरेस्ट को लेकर भी है, पाकिस्तान वाली साइड भी है, लेकिन यहाँ पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा फिशरमैन है। इसके अलावा नॉर्थ श्रीलंका या जो जाफना प्रोविंस है वहाँ पर तमिल कम्युनिटीज़ के सेंटिमेंट्स को लेकर इश्यूज हो। इसके अलावा अगर हम बात करें चाइनीज़ प्रेजेंस को लेकर इश्यूज़ हो, तो ये दो तीन ऐसे इश्यूज है जो इंडिया और श्रीलंका के अंदर है। आ, इसके अलावा कई बार ह्यूमन राइट्स के मामले में भारत और श्रीलंका, क्योंकि भारत की डिप्लोमेटिक मजबूरी मान लीजिए कि वो ना तो ह्यूमन राइट्स के वोलेशन के फेवर में वोट करता है ना अगेंस्ट करता है, एक तरीके से अब्सटेन करता है, क्योंकि अगर ये बता दिया दुनिया भर को कि भाई इन्होंने ह्यूमन राइट्स का वोलेशन किया तो हमारे बायलेटरल रिलेशन ख़राब हो जाएंगे और ये स्ट्रेटेजिकली हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। दूसरा, अगर ये बोल दिया कि नहीं ये ह्यूमन राइट्स का वोलेशन नहीं कर रहे, तो जो तमिल कम्युनिटी वहाँ पर रहती है उनके सेंटिमेंट्स हर्ट होंगे, तो उसको बैलेंस करने के लिए कई बार इस तरह के जो है वो स्टेप गवर्नमेंट्स लेती है और उसमें बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट करने का ये तरीका भी है। इसके बाद आ, एक क्वेश्चन यहाँ पर एक टॉपिक और है, कावेरी बेसिन बेसिन के बारे में बताया गया कि पिछले 50 सालों में लगभग 12,850 स्क्वायर किलोमीटर का जो ग्रीन कवर है वो कावेरी बेसिन का कहीं ना कहीं लॉस्ट हो चुका है। इसमें कर्नाटका सबसे ज़्यादा है, फिर केरला, फिर तमिलनाडु जो है वो, सॉरी तमिलनाडु और फिर केरला इसमें आता है। आ, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि इसमें जो ज़्यादातर जो एरिया लॉस्ट हुआ है वो बहुत सारे ऐसे national park, wild life sanctuary, tiger reserve के आसपास है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें जैसे ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बांदीपुर नेशनल पार्क है, नागरहोल नेशनल पार्क है, बनेरघट्टा नेशनल पार्क है, ये इन एरियाज़ के अंदर कहीं ना कहीं लॉस्ट हुआ है। और इनमें सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट है वो है एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर, यानी जिस तरीके से ह्यूमन ग्रेड बढ़ रही है उसी का एक इम्पैक्ट है कि हम देख रहे हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया में लैंड यूज़ के डायनेमिक्स चेंज हो रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी और हाइड्रोलॉजिकल स्टेटस चेंज हो रहे हैं। इस हिसाब से यहाँ पर आ, ये बताया गया कि भाई कावेरी रिवर के अंदर या इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो है वो ग्रीन कवर कहीं ना कहीं इम्पेक्ट हुआ है। इसका इम्पैक्ट क्या होता है, क्यों ये सारी चीज़ें हुई है, तो इसमें बताया गया। पहली बात तो जो क्रॉपिंग पैटर्न है वो इनअप्रोप्रिएट है, जिस तरीके से पानी का यूज़ हो रहा है वो आ, सही नहीं, इनएफिशिएंट है। Multi season water intensive crops का यूज़ किया जा रहा है जो कि अनसस्टेनेबल है। जैसे धान की फसल जब उगाई जाती है, धान के लिए क्या चाहिए आपको, पानी प्रॉपर चाहिए, और जहाँ पर मान लेते हैं कि भाई पानी है ही नहीं, वहाँ पर आप धान, गन्ना इस तरह की फसल उगाएंगे तो वो सस्टेनेबल नहीं होती। इसके अलावा रिव जो सैंड माइनिंग है ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन प्रॉपर नहीं है कि कैसे आप वाटर शेड मैनेजमेंट करेंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि हमें इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट करना पड़ेगा, कैचमेंट्स को इंटरलिंक करना पड़ेगा, लार्ज स्केल पर water intensive cash crops, monoculture, over exploitation of ground water, ये बड़ी प्रॉब्लम है। एक तो जितनी भी कैश क्रॉप्स क्या होती है, जैसे एक तो होती है खाने वाली क्रॉप क्रॉप होती है, जैसे आप गेहूं, चावल इस तरह की क्रॉप, और कैश क्रॉप्स में जैसे आप गन्ने को भी काउंट कर सकते हैं। वैसे तो गन्ना हो गया, कपास हो गया, इस तरह की क्रॉप जो होती है वो कैश क्रॉप्स होती है। मोनोकल्चर क्या होता है कि एक ही क्रॉप को यूज़ किया जाना, एक ही फसल उगाई जाना, और ओवर एक्सप्लोइटेशन हो रहा है ग्राउंड वाटर का। ये जो ग्राउंड वाटर का ओवर एक्सप्लोरेशन है ये केवल साउथ इंडिया के अंदर नहीं है, ये तो आपको नॉर्थ इंडिया में भी अब अगर आप जो ग्रीन रेवोल्यूशन वाली बेल्ट है, Haryana, Punjab, western UP, even Rajasthan, Rajasthan में आ, पानी को लेकर कुछ जगह पर डेफिनेटली शॉर्टेज है, बट वहाँ पर भी ओवर एक्सप्लोइटेशन हो रहा है, इसमें डाउट नहीं है। इसके बाद अगर हम बात करें आ, एक और टॉपिक के बारे में, एक रिपोर्ट आती है इंटरपोल की कि क्या ह्यूमन ट्रैफिकिंग विक्टिम जो है उनको फोर्स किया जा रहा है कि वो साइबर क्राइम करिए। ये रिपोर्ट बड़ी इंटरेस्टिंग सी रिपोर्ट है, तो इसके बारे में भी ये लास्ट न्यूज़ होगी इस पेज की, इसके बारे में पढ़ेंगे। पहला इंटरपोल ऑपरेशन जो फ्रॉड स्कीम्स है दुनिया भर की, जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए फोर्स करती है, वो साउथ ईस्ट एशिया रीजन के अंदर आइडेंटिफाई किया गया। इंडियन एनफोर्समेंट एजेंसीज ने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया और फ्रॉड स्कीम जिसमें फेक क्रिप्टो करेंसी इन्वेस्टमेंट के बारे में बात होता है, वर्क फ्रॉम होम के ऑफर्स आते हैं, लॉटरी, ऑनलाइन गैम्बलिंग के इश्यू आते हैं, इसको बोला गया है ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर टू। ये वर्ड ध्यान रखना, कई बार डायरेक्ट पिक करती है UPSC, ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर्स टू। और इंटरपोल एक्सरसाइज की अगर हम बात करते हैं तो 281 पर्सन को जो है अरेस्ट किया गया अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर। इनके अगेंस्ट चार्जेज है ह्यूमन ट्रैफिकिंग से लेकर पासपोर्ट को, को लेकर हो, करप्शन, टेलीकम्युनिकेशन फ्रॉड हो या सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन हो, इस तरह के केसेज इनके ऊपर दर्ज किए गए हैं। भारत में तेलंगाना पुलिस ने एक human right trafficking related case जो है वो दर्ज किया है। बहुत सारी एशियन कंट्री में क्या हो रहा है, जैसे अगर हम बात करें कि इंटरपोल ने कहा कि एक तरीके से जो इन्वेस्टमेंट स्कैम्स हो रहे हैं, क्रिप्टो फ्रॉड हो रहे हैं, इलीगल गैम्बलिंग, इस तरह की चीज़ें, विक्टिम जो कई सारी चीज़ें फेस करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एक तो अगर हम बात करें सीरियस वॉयलेशन होता है और अब्यूजेज होता है, जिसमें एक थ्रेट होता है उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को, बहुत सारे उनको टॉर्चर और क्रूअल, इनह्यूमन और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट उनको दिया जाता है, arbitrary detention, sexual violence, force labour और दूसरे ह्यूमन राइट्स जो है वॉयलेशन वहाँ पर देखने को मिलते हैं। कई कंट्री क्या है, एक बिलियन डॉलर का स्कैम है लगभग। अगर हम बात करें म्यांमार के अंदर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लोगों को आ, इस सिचुएशन के अंदर पाया गया कि फोर्सली फुली उनको ऑनलाइन स्कैम करने के लिए फोर्स किया जा रहा है। कंबोडिया के अंदर है, लाओ पीडीआर, फिलीपींस, थाईलैंड, इन सब एरिया के अंदर हम देख रहे हैं कि ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। ऑब्जर्वर ने नोटिस किया कि ये आ, एक सीरियस इश्यू रेज कर रहा है और इवन युगांडा की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ने कहा था कि कुछ लोगों को उन्होंने डिटेन किया है जो उनको दुबई की जॉब देना चाहते थे, बाद में म्यांमार और थाईलैंड में लेकर वो चले गए। तो इंटरपोल ऑपरेशन ने कई सारे जो विक्टिम्स हैं उनको रेस्क्यू भी करा है और कैसे एक तरीके से ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए एक बड़ा चैलेंज बना है उसके बारे में डिस्कस किया गया और भारत में तेलंगाना के अंदर जो है पहला केस दर्ज किया गया उसके बारे में भी बात हुई। इसके अलावा पेज नंबर फाइव पे जो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं छत्तीसगढ़ के, उनकी लाइफ स्केच या उनके जीवन के बारे में बताया गया कि एक सरपंच से लेकर चीफ मिनिस्टर के रूप में उनकी जर्नी किस तरीके की है वो यहाँ पर डिटेल्ड एनालिसिस करी गई है। पेज नंबर छः जो लास्ट न्यूज़ होगी, इसके बाद एडिटोरियल वाला पेज हम कवर करेंगे। यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि चार ऐसे राज्य हैं, फोर नेशन का ग्रुप है, उनमें से स्विट्ज़रलैंड और नॉर्वे, इनके मिनिस्टर भारत में ट्रेड डायलॉग के लिए आए। नॉर्डिक कंट्रीज एक ग्रुप बनाती है, आ, उसके बारे में बताया गया कि ट्रेड नेगोशिएशन हो रहा है और ग्रुप ने बेसिकली साइन करे हैं कि थर्टी कंट्रीज़ के साथ पैक्ट, भारत के साथ भी वो आ, एक एग्रीमेंट करना चाहते हैं जिसमें ट्रेड टैरिफ को कम किया जाए, सर्विस की मोबिलिटी को बढ़ाया जाए। इसके अलावा आप ओपन मार्केट एक्सेस को कहीं ना कहीं सोल्व आउट सोल्व करना चाहते हैं, बट अभी भी वो एक तरीके से अनरिजॉल्व इश्यू है। ये फोटोग्राफ आप देखेंगे, ये फोटोग्राफ है कोप ट्वेंटी एट का, जहां भारत के प्राइम मिनिस्टर ने स्विट्ज़रलैंड के प्रेसिडेंट से बातचीत करी थी। ये जो ई एफ टी ए है ये बेसिकली चार कंट्री का एक ग्रुप है और उनमें से दो कंट्री है स्विट्ज़रलैंड और नॉर्वे, उनके मिनिस्टर भारत में होंगे। ये एक एग्रीमेंट तक पहुंचने के लिए प्रयास कर रहे हैं कि भाई हम एक ट्रेड एग्रीमेंट हमारा हो भारत के साथ और उसको लेकर एक नेगोशिएशन। हालांकि भारत का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यूके और ऑस्ट्रेलिया के साथ भी लगातार डिस्कस हो रहा है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मायने क्या होते हैं कि जैसे या तो आप जो एक दूसरी कंट्री में इंपोर्ट एक्सपोर्ट होते हैं उसमें टैक्स या कस्टम जो लगता है उसको ज़ीरो कर दिया जाए या बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया जाए। इसके अलावा trade and economic partnership agreement हो, बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी का मतलब ये होता है कि जब इन्वेस्टमेंट होगा तो उन कंपनीज को सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करेगी। आ, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा इशू भी हुआ था। I think जो वोडाफोन वाला केस है उस कॉन्टेक्स्ट में। यूरोपियन कंट्रीज जो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन बनाती है आउटसाइड द यूरोपियन यूनियन, इसमें आ, ये चार ग्रुप की कंट्री आती है जिसमें आइसलैंड भी है, नॉर्वे भी है, स्विट्ज़रलैंड भी है और लिंकटेंस्टेन भी है। ये वर्ड काफ़ी आपको कंफ्यूजिंग लगेगा क्योंकि ये थोड़ा जर्मन जर्मनी में इसको थोड़ा डिफरेंट तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। इसके अलावा कई राउंड्स की बातचीत दोनों के बीच में हुई है और 2024 में जब भारत में इलेक्शन होंगे उससे पहले भी एग्रीमेंट करने की कोशिश है। आ, इस ग्रुप ने कई कंट्री के साथ एग्रीमेंट किए जिसमें 30 कंट्री से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है और बहुत सारी कंट्री के साथ नेगोशिएशन चल रहा है, जैसे India, Thailand, Malaysia, Vietnam, Kosovo एक छोटी सी कंट्री है आ, जो अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्री मानती है। इसके अलावा साउथ अमेरिकन जो ग्रुप है मर्कोसर है ना, जो जैसे हमारे यहाँ आसियान बनता है या सार्क बनता है, इस तरीके से वहाँ पर एक ग्रुप है। भारत के जो मिनिस्टर्स हैं, भारत के जो ऑफिसर्स हैं, वो भी एक तरीके से अभी इन कंट्रीज़ के ग्रुप में है। दोनों कंट्री डिस्कस कर रही है और आने वाले टाइम में अगर हम बात करें, अभी कॉप ट्वेंटी एट में जब दुबई में बातचीत हुई थी तो इस इशू को लेकर दोनों कंट्री ने डिस्कस किया था। हालांकि जो कुछ अनरिमेन या कह सकते हैं कि अनरिजॉल्व इश्यूज है जो अभी भी है, जिसमें एक तो ट्रेड टैरिफ को कम करना ये एक बड़ी दिक्कत है, मोबिलिटी ऑफ सर्विसेज और मार्केट एक्सेस को बढ़ाना कंपनीज़ के लिए, ये कहीं ना कहीं चैलेंजेस है। तो ये कई चीज़ें चाहते हैं कि भाई पहली बात तो जो chemical, machine tool, advance chemical और फार्मास्यूटिकल हो, स्विस चॉकलेट, नॉर्वे और आइसलैंड फिश, ये सारी चीज़ों का ट्रेड हो और उसको लेकर एग्रीमेंट होना। इसके अलावा इंडिया यूके के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में बोला गया था कि दिवाली तक हो जाएगा 2022 में, फिर कई सारे इश्यूज़ हुए।
पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थोड़ी सी देखने को मिली यूके में। अभी भी कई सारे इश्यूज है। एक तो टैरिफ को लेकर डेफिनेटली इशू है। रूल ऑफ ओरिजिन, ये एक बड़ा सवाल है। रूल ऑफ ओरिजिन का मतलब ये है कि भाई अगर यूके के साथ एग्रीमेंट है तो भाई यूके के प्रोडक्ट इंडिया में आएंगे, ऐसा नहीं कि यूरोपियन यूनियन के कोई प्रोडक्ट भारत में आ जाए। इसके अलावा यूके की लीगल और फाइनेंशियल सर्विसेज फर्म जो है इसको एक्सेस को लेकर इश्यूज है। Bilateral trade and investment agreement को लेकर ईयू के साथ बातचीत हो रही है। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हमारा एग्रीमेंट है, comprehensive economic and commercial agreement, but उस पर प्रॉपरली साइन नहीं हुआ है, प्रॉपरली डिस्कशन नहीं है। 2024 में जब क्वाड की मीटिंग होगी, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और यूएस इस ग्रुप की मीटिंग होगी, तब ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर आएंगे और पॉसिबिलिटी है कि आने वाले कुछ दिनों के बाद यूके के प्राइम मिनिस्टर भी इंडिया में आए। तो हाई चांसेस is that कि जो इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व हो दोनों कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है, और एक ट्रेड एग्रीमेंट आपको देखने को मिल सकता है। आगे बात करेंगे एडिटोरियल वाले पेज पर। एडिटोरियल वाले पेज में केवल एक ही आर्टिकल हम पढ़ रहे हैं और वो आर्टिकल है फॉलिंग बिहाइंड करके कि RBI क्या जो अपने टारगेट्स है उनसे थोड़ा पीछे हट रहा है। ये सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, RBI की जो major monetary policy related decision लेती वो एक अथॉरिटी, उन्होंने कहा कि भाई हम लोग इंटरेस्ट रेट को अभी स्टेबल रखने की पोजीशन में है और फुल ईयर जीडीपी ग्रोथ जो है 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाई गई है। 50 बेसिस पॉइंट क्या है कि पहले साढ़े छः परसेंट एक्सपेक्टेशन थी, अब सात परसेंट के आसपास है। इन्फ्लेशन को लेकर डेफिनेटली वोलेटिलिटी है, एक, एक वल्नरेबल है कि वो बढ़ सकती है और पॉलिसी मेकर्स के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं एक रिस्क भी इंडिकेट करता है। इन सब अनसर्टेनिटीज़ के बीच में, अनफेवरेबल बेस इफेक्ट के बीच में, बेस इफेक्ट मीन आप प्रीवियस मंथ प्रीवियस ईयर से जब एनालिसिस करते हैं इन सब के लेकर, और नवंबर दिसंबर में पॉसिबिलिटी है कि हेडलाइन इन्फ्लेशन जब जो है वो बढ़ सकती है। जब आप इन्फ्लेशन के बारे में बात करेंगे तो दो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, पहला हेडलाइन इन्फ्लेशन, दूसरा कोर इन्फ्लेशन। इसके ज़रूर आपको ध्यान रखना है। हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या है, एक बास्केट बना दी जिसमें छः चीज़ें आती, housing, transportation, medical, electronic, food और एनर्जी, ये सारी बनाती हेडलाइन इन्फ्लेशन। और जब आप फूड और एनर्जी को इससे हटा देते हैं तो बनाती है कोर इन्फ्लेशन। ये बेसिक सा एक डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा RBI ने कहा कि भाई साढ़े छः परसेंट नहीं, हमारी इकोनॉमी की जो ग्रोथ रेट होगी वो सात परसेंट के आसपास होगी।
इसमें कहीं ना कहीं कुछ अच्छी चीज़ें उन्होंने देखी, लेकिन चैलेंजिंग क्या है, एक तो ऑयल प्राइसेस में काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है, फाइनेंशियल मार्केट में कहीं ना कहीं इश्यूज़ है और ग्लोबल अनसर्टेनिटीज़ है, प्राइसेस में कई सारे रिस्क है। लेकिन उन्होंने कहा कि भाई हम लोग कॉन्फिडेंट है कि आने वाले टाइम में भारत की इकोनॉमी जो है वो स्टेबल रहेगी या सात परसेंट के आसपास ग्रो करेगी। उसके पीछे वजह क्या बताएगी, पहला तो ये बताया गया कि हमारा इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा है, दूसरा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ मिली है और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में ब्यूएंसी या एक तरीके से उछाल देखने को मिला है। इसी तरीके से हाउस होल्ड कंजप्शंस की अगर हम बात करते हैं या RBI की अगर हम बात करते हैं कि भाई मई 2022 से फरवरी 2023 तक हमने 250 बेसिस पॉइंट इंक्रीज़ किया। 250 बेसिस पॉइंट मीन ढाई परसेंट के आसपास वो इंक्रीज़ करने के बारे में। हालांकि कंजप्शन अभी भी एक ऐसा एरिया जो अभी स्ट्रगल कर रहा है as per deputy governor Michael D Patra. उन्होंने कहा कि आ, लोगों के अंदर एक डर ये है कि लोग खर्च नहीं कर रहे पैसा, उनको ये लगता है कि ये चीज़ें आने वाले टाइम में महंगी हो सकती है। जैसे प्राइस स्टेबिलिटी एक बड़ी प्रॉब्लम है और जीडीपी के एक्सपेंड करने के बेनिफिट क्या होने चाहिए या एम्प्लॉयमेंट के पर्सपेक्टिव से या परचेजिंग पावर को कहीं ना कहीं इरोज कर रहा है, कहीं ना कहीं वो चैलेंज कर रहा है, वो चीज़ें उसके बारे में डिस्कस किया गया। ओवरऑल मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने डिसीजन लिया कि हम लोग रेपो रेट को नहीं बढ़ाएंगे। रेपो रेट वो एक तरीके से रेट जिस पर जो RBI है वो कमर्शियल बैंक्स को पैसा देता है शॉर्ट टर्म के लिए, इसका इम्पैक्ट डेफिनेटली पड़ता है मार्केट पर और रेपो रेट कम करनी है बढ़ानी है ये डिसीजन लिया जाता है मार्केट की सिचुएशन के हिसाब से, इन्फ्लेशन के एनालिसिस के हिसाब से चीज़ें डिसाइड होती है। इसके बाद टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में दो टॉपिक है। पहला सुप्रीम कोर्ट में केसेस को लिस्ट करने को लेकर कि भाई पहले किस बेंच में था अब इस बेंच में चला गया, उसको लेकर लेटर लिखे गए तो उसमें कोई जवाब सुप्रीम कोर्ट ने फ़िलहाल नहीं दिया है। इसके अलावा जर्मनी के अंदर डेट ब्रेक रूल क्या है, क्या जर्मनी के अंदर कंट्रोवर्सी हुई है, थोड़ा सा चार लाइन इसके बारे में पढ़ेंगे एग्जैक्टली क्या हो रहा है क्या नहीं। जर्मनी की जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है उन्होंने 16 नवंबर को कहा कि भाई गवर्नमेंट ने जो 60 बिलियन यूरो का जो फंड एक तरीके से रिलोकेट करने के बारे में डिस्कस किया है, यानी जब पेंडेमिक में इमरजेंसी में जब क्लाइमेट और ट्रांसफॉर्मेशन के लिए फंड रिलोकेट करने के बारे में डिसीजन लिया, एक पेंडेमिक इमरजेंसी के लिए पैसा इकट्ठा किया था और अब वहाँ वे चाहते हैं कि इसको यूज़ किया जाए क्लाइमेट और ट्रांसफॉर्मेशन फंड में, तो कोर्ट ने कहा कि ये सही नहीं है, ये अनलॉफुल है।
ऑपोजिशन काफ़ी विरोध करती है कि भाई जो पैसा आप जिसके लिए बरता गया उसको इमरजेंसी एग्जम्पशन में ही यूज़ करें, ये सही नहीं है। और ऑपोजिशन ये चाहता है कि इन्वेस्टमेंट जो क्लाइमेट चेंज और एनर्जी या ट्रांजिशन में हो वो लॉन्ग टर्म फाइनेंस एक्टिविटी का हिस्सा होना चाहिए, न कि ये यहाँ पर ये पैसा यूज़ करना। डेट ब्रेक रूल क्या है, जहाँ पर बैलेंस बजट रूल बनाया जाता है जिसमें गवर्नमेंट को डायरेक्शन दिया जाता है, कैप लगाया जाता है कि भाई आप इतना पैसा वेरियस फाइनेंशियल प्रोजेक्ट पर यूज़ कर सकते हैं, खर्च कर सकते हैं या कर्जा ले सकते हैं, उस तरह का एक तरीके से लिमिटेशन सेट की जाती है। इसके बाद दुनिया भर में क्या चल रहा है, तो वर्ल्ड में काफ़ी चीज़ें कंटिन्यू है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें ईरान की जो एक्टिविस्ट जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था नरगिस मोहम्मदी, क्योंकि उनको डिटेन किया गया, तो उनके जो बच्चे हैं उन्होंने नोबेल पीस प्राइज़ 2023 का ये रिसीव किया नॉर्वेन कैपिटल के, के अंदर। इसके अलावा इजिप्ट के अंदर इलेक्शन हो रहा है और पॉसिबिलिटी है कि जो प्रेसिडेंट हैं अब्दुल फतेह अल सीसी तीसरी बार फिर से प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। ये कंट्री वर्स्ट फाइनेंशियल क्राइसिस को फेस कर रही है और ये चीज़ें शायद ध्यान में होगी इनके लोगों के मन में भी। ईरान ने अपना एक ड्रोन रिलीज़ किया जो एयर टू एयर मिसाइल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और 1000 किलोमीटर की इसकी रेंज होगी। Air to air, surface to air या एयर टू सरफेस या सरफेस टू सरफेस, ये जब आप मिसाइल टेक्नोलॉजी, DEFENCE टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं, वेरियस वेपन जो होते हैं जैसे टैंक्स हो गया, आ, मिसाइल, अगर हम भारत में बात करें आ, हमारा जो एक टैंक है नाग है, इसके अलावा अग्नि, पृथ्वी, त्रिशूल, इस तरह की जो आप मिसाइल्स के बारे में पढ़ते हैं तो ये इम्पोर्टेंट है। ये आपको पता चलेगा कि ये अग्नि to sorry air to air है, सरफेस टू एयर है, सरफेस टू सरफेस है, या आ, एक तरीके से आ, अगर हम बात करें कि ये air to surface to surface, air to air, air to surface या सरफेस टू एयर, ये अलग अलग तरीके से मिसाइल के टाइप्स हो सकते हैं। इसके बाद सूडान ने यूएई को कहा है कि भाई आप अपने पंद्रह डिप्लोमेट को वापस लेकर जाइए, उनको पर्सनो नॉन ग्रेटा, ये वर्ड यूज़ होता है डिप्लोमेटिक टर्म्स में। इसका सीधा मतलब ये होता है कि उनको कुछ टाइम दिया जाता है, जैसे 48 आवर, और इन 48 आवर में आपको वापस उसको लेकर जाना है, ठीक है, अपने घर पर लेकर जाइए, कहीं लेकर जाइए। अगर ऐसा नहीं करता यूएई तो क्या होगा, तब इनको डिप्लोमेट वर्ड से हटा दिया जाएगा, फिर इनको लोकल जो ट्रीटमेंट होता है वो दिया जाएगा, ठीक है। तो इनको आ, हटाने के बारे में डिस्कस है। बेसिकली क्यों ऐसा किया सूडान ने, इसका एक रीज़न ये है कि सूडान के अंदर है ना आ, इस टाइम पे मिलिट्री रूल है और उनका ये मानना है कि उन्होंने बैक यूएई ने बैकडोर से जो है वो आ, एक इनके जो रूलिंग पार्टी उसके अगेंस्ट या जो मिलिट्री उसके अगेंस्ट आरएसएफ को सपोर्ट कर रहे हैं, युगांडा, चाड और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक को, जिसको यूएई डिनाई करता है कि भाई हमने तो ऐसा कुछ किया नहीं, आप ज़बरदस्ती हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं।
सूडान की अगर हम बात करें तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की ये भी एक बड़ी कंट्री है और Eritrea, Ethiopia, South Sudan, Central African Republic, Egypt, Libya और चाड, इन कंट्री से अपनी बाउंड्री को ये शेयर करता है। इसके बाद थोड़ा आगे बढ़ेंगे और कुछ और न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे जो एग्ज़ाम से थोड़ा रिलेट करेगी और उसके एक तरीके से सिग्निफिकेंट होगी। लास्ट न्यूज़ होगी, उसके बाद प्रीवियस ईयर दो क्वेश्चन हम लोग सोल्व करेंगे। पहला, कॉप 28 जो अभी मीटिंग हो रही है उसमें यूरोपियन यूनियन का कार्बन टैक्स काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। कार्बन टैक्स क्या है और भारत सरकार इसको थोड़ा अनफेयर मानती है। वो ये बोल रही है कि हम इसको डब्ल्यूटीओ के अंदर लेकर जाएंगे। इंडस्ट्रियल बॉडी ये बोल रही है कि भाई डब्ल्यूटीओ के अंदर क्यों लेके जाना है, ये तो अच्छा टैक्स है। तो यहाँ पर एक एनालिसिस सा किया गया, काफ़ी इंटरेस्टिंग एक आर्टिकल ये है, आ, थोड़ा बड़ा है लेकिन इसको ब्रीफ में हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। पहली बात, सी बी एम को इंडियन जो इंडस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव है वो welcome कर रहे हैं। ये सी बी एम क्या है उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म बोला जाता है इसको। यूरोपियन यूनियन ने ये प्रपोजल किया है। क्या प्रपोजल है इसमें, सीधा सीधे अगर हम बात करें, ये प्रपोजल ये है कि भाई जो भी कंपनी जो कार्बन एमिशन इंटेंसिव सेक्टर्स में रिलेट करती है उनके ऊपर टैक्स लगेगा, कार्बन टैक्स, जैसे iron, steel, cement, fertiliser, aluminium, इन पे जो इनमें जो कार्बन इंटेंसिव सेक्टर इन पर कार्बन टैक्स जो है वो लगने वाला है। आ, इसके बाद भारत सरकार ये बोल रही है कि अनफेयर है और हम इसको डब्ल्यूटीओ के अंदर चैलेंज करने वाले हैं, आ, क्योंकि ये इनके according United Nation climate change में ये एक टैक्टिक को चेंज करने का तरीका है। लेकिन भारत की इंडस्ट्रियल बॉडीज़ ये बोल रही हैं कि पहली बात तो ये जो टैक्स है ये अच्छा है, ये फोर्स करेगा मार्केट को कि भाई आप जो कार्बन एमिशन सेक्टर में इन्वॉल्व हैं आपको वो प्राइस पे करना पड़ेगा। दूसरा, कुछ ये लोग बोलते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं तो ये ज़रूरी है, और अगर आप डब्ल्यूटीओ के अंदर चैलेंज भी कर रहे हैं तो आप इसको डिफेंड करने की पोजीशन में नहीं होने वाले हैं। कुछ और लोगों की अप्रोच ये है कि भाई जब टैक्स कलेक्ट ही किया जाना है तो भाई भारत के अंदर ही क्यों नहीं किया जाए। फॉर एग्जांपल जब टैक्स कलेक्ट होगा तो क्यों नहीं हम अपनी कंपनी को डीकार्बनाइज कर देते, हमारा माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज सेक्टर जो इसमें इन्वॉल्व है वो हम लोग यहाँ पर ही क्यों ना कर दें। जैसे आ, अभी यूरोप के अंदर सी बी एम आ जाएगा, आ, इसी तरीके से यूएस के अंदर इन्फ्लेशन रिडक्शन एक्ट है जो इसेंशली ग्रीन इकोनॉमिक मेजर्स पर काम कर रहा है। तो हमें अपने लेवल पर क्यों नहीं एक तरीके से हाइड्रोजन बेस्ड एक तरीके से इंडस्ट्री को डेवलप करना। फिर एक टेक्नोलॉजी आती है carbon capture use and storage, ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल भी है कि कार्बन मैनेजमेंट जो इसके थ्रू किया जाता है कि मेजर जो carbon fossil fuel producing firm है वो क्या कार्बन कैप्चर्स के थ्रू एक तरीके से इसको मैनेजमेंट कर सकती है या नहीं। 2030 तक हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को रखना है, तो कार्बन कैप्चरिंग एंड स्टोरेज जो स्ट्रेटजी है उसको फॉलो करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इंडिया को होना तो ये चाहिए कि भाई कार्बन को एक तरीके से डीकार्बनाइजेशन पर हमें काम करना चाहिए और सीबीएम और इन सबको एज ए कंसर्न नहीं बल्कि एज ए पॉजिटिव सिंबल देखना चाहिए और हमें अपनी इंडस्ट्री को डीकार्बनाइज की तरफ आगे बढ़ाना है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि भाई भारत की जो इन इकोनॉमी है पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है और इसमें गिफ्ट सिटी के बारे में डिस्कस किया गया जो गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक है और दो हज़ार सैंतालीस तक कैसे हम लोग ये डेवलप्ड कंट्री बनेंगे। ये न्यूज़ आप थोड़ा सा स्टोरी टाइप में पढ़ लीजिएगा। दो क्वेश्चन है UPSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से जो 2023 के एग्जामिनेशन में पूछे थे, थोड़ा सा कनेक्ट करके मैं इनको लिंक कर रहा हूँ। देखो 97 नंबर क्वेश्चन है, area of conflict mention in news और country where it is located. यहाँ पर बताया गया कि भाई ये एरिया क्या इससे रिलेट करता है नहीं करता है। जैसे डोनबास सीरिया से रिलेटेड है, काचिन क्या इथोपिया से रिलेटेड है, टिग्रे क्या नॉर्थ यमन से रिलेटेड है। बड़ा इंटरेस्टिंग से ये तीनों प्लेस दिए गए हैं जिनमें से दो के बारे में हमने काफ़ी ज़्यादा डिस्कस किया था। पहला डोनबास रीजन जो है वो जब आप रशिया और यूक्रेन के बारे में पढ़ते हैं तो यूक्रेन का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है वो डोनबास वाला एरिया आता है वहाँ पर, तो पहला तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है, ये तो होगा नहीं। फिर आता है कचिन। कचिन बेसिकली म्यांमार और चाइना के बीच का जो बॉर्डर एरियाज है उस एरिया में आएगा, ये भी लगभग नॉर्थ ईस्ट ही है म्यांमार का, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। और टिग्रे यमन में नहीं है, पहली बात तो ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आता है, वैसे ही गलत है, लेकिन टिग्रे आता है इथोपिया एरिटोरिया के एरिटेरिया के बॉर्डर पर, टिग्रे रीजन काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो ये तीनों ही गलत है। लेकिन UPSC कर क्या रहा है, UPSC थोड़ा क्वेश्चन को डिफिकल्ट बना रहा है कि भाई आपको क्लैरिफिकेशन होना चाहिए, तीनों आपको पता होना चाहिए। एक थोड़ा सा इजी मुझे इसमें लगा कि इसमें इन्होंने एक वर्ड यूज़ किया नॉन, हालांकि ये इजी तो नहीं कहेंगे लेकिन ये कॉम्प्लिकेटेड बना रहा है उस चीज़ को कि भाई आ, आप श्योर हैं कि क्या होना चाहिए, तो इसका आंसर होगा नॉन, कोई भी इसमें सही नहीं है, तीनों के तीनों गलत हो जाएगा। ये और ज़्यादा चैलेंजिंग होगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ, 2024 अब तक का सबसे डिफिकल्ट पेपर्स में से एक होने वाला है, उसके लिए आपको ऑलरेडी रेडी रहना पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 98 है कि रिसेंट में चाड, गुइना, माली, सूडान ये इंटरनेशनल अटेंशंस में रहे, क्या वजह है, क्या कारण रहा इन पे। पहला कोई रेयर अर्थ एलिमेंट यहाँ पर मिल गया, उसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम थी, राइट। क्या चाइनीज़ मिलिट्री बेस हो गया, चाइनीज़ मिलिट्री बेस भी यहाँ पर नहीं है। मिलिट्री बेस जनरली कहाँ पर बनाया जाता है, जैसे अगर आप ज्योग्राफिकली देखें तो मिलिट्री बेस बनाया जाता है कोस्टल एरियाज़ के अंदर। तो ये कोई कोस्टल एरियाज़ नहीं है, तो यहाँ पर वैसे पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाएगी। इसके अलावा आ, क्या यहाँ पर सहारा डेजर्ट का साउथवर्ड एक्सपेंशन हो गया है? तो सहारा डेजर्ट की जब हम बात करते हैं तो ये ऑलरेडी सहारा डेजर्ट्स में ही आते हैं, सूडान, चाड, ये तो एक्सपेंशन की ज़रूरत भी नहीं है, वो ऑटोमेटिकली होता है। लेकिन जो लास्ट वर्ड यूज़ किया गया सक्सेसफुल कूप्स, यानी मिलिट्री के द्वारा एक तरीके से पावर को टेक ओवर किया गया है, ये एग्जैक्टली सही स्टेटमेंट है। तो इसका आंसर होगा ये सक्सेसफुल कूप करके। ठीक है, फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।